महाराष्ट्र में सियासी संकट और बगावत की सुर्खी। तो महाराष्ट्र में सियासी संकट पर लेटेस्ट अपडेट है कि मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray का एक बड़ा बयान शिंदे पर आया है। अपने बयान के जरिए उन्होंने साफ कह दिया कि लकड़ी की कुल्हाड़ी ही पेड़ काटती है, मैं अपना इस्तीफा देने के लिए तैयार हूं, शिव सैनिक मेरे साथ गद्दारी ना करे। अगर विधायक कहेंगे तो मैं इस्तीफा देने को तैयार हूं, अगर आप चाहते हैं कि सीएम पद पर ना रहूं तो ठीक है, बागी विधायक मेरे सामने आकर अपनी बात रखे, कोई शिव सैनिक सीएम बने तो मुझे खुशी होगी। मुंबई में एक और shivsena विधायक के बागी तेवर विधायक दीपक केसरकर का एक बड़ा बयान आया और ये जानकारी दी, कहा मैं भी Eknath Shinde के साथ हूं। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर, महाराष्ट्र सियासी संकट से जुड़ा हुआ लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं। एक तरफ चिट्ठी सामने आती है Eknath Shinde की 34 विधायकों के सिग्नेचर के साथ और उसके बाद ये बयान अब Uddhav Thackeray का आया है।
या समोर बसा, मी देतो राजीनामा. चला, मी तुमच्या हातामध्ये आज मी माझ्या राजीनाम्याचं पत्र तयार करून ठेवतो आहे. जे आमदार गायब आहेत किंवा त्यांना गायब केलेलं आहे त्यांनी यावं आणि माझ्या राजीनाम्याचं पत्र घेऊन राजभवनमध्ये जावं. मी का नाही जात? कारण मला कोविड झालंय. त्यातून राज्यपाल महोदय म्हणाले की उद्धवजी को खुद को आने दो, चलो मैं भी आने के लिए तैयार हूं, मी यायला तयार आहे. म्हणून मी पुन्हा एकदा सांगतोय की ही कुठेही आगतिकपणा नाही, हा कुठेही अगदी लाचारीचा प्रसंग नाही किंवा मजबुरी तर अजिबात नाहीये. कारण आजपर्यंत अशी अनेक आव्हानं बिनसत्तेची आपण पेललेत. हे काय मोठं आव्हान आहे? काय होईल जास्तीत जास्त? परत लढू, परत लढू. जोपर्यंत माझ्यासोबत shivsena प्रमुखांनी जोडून दिलेला साधा शिवसैनिक आहे तोपर्यंत मी कोणत्याही संकटाला भीत नाही. मी आव्हानाला सामोरं जाणारा माणूस आहे, त्याच्यामुळे कोणतेही आव्हान हे घाबरून त्याला पाठ दाखवणारा नाहीये. हे जसं मी मुख्यमंत्री पदासाठी बोलतोय तसंच मी आज माझ्या शिवसैनिकांना सुद्धा आवाहन करतोय. कारण का तरी shivsena बाळासाहेबांची shivsena राहिली नाही असं काही जे आरोप करतायत त्याला सुद्धा माझ्याकडे उत्तर आहे, माझ्याकडे उत्तर आहे. ज्या शिवसैनिकांना असं वाटत असेल की मी शिवसेनेचं नेतृत्व करायला नालायक आहे, चला मला सांगा, मी हेही पद सोडायला तयार आहे.
जो महाराष्ट्र में सरकार बनी थी वह अननेचुरल थी, वो बन नहीं सकती, क्योंकि shivsena का और congress का अलायंस हो नहीं सकता था। लेकिन वो हुआ, बीच में उनमें झगड़े भी हुए, तो ये जो एंड हुआ है ये तो काफ़ी देर हो गई है, ये तो सड़ा हुआ फल टूटा है, ये फल तो सड़ चुका था, क्योंकि ये बहुत ही गलत था, अनैतिक था, विचारहीन था। इसका एक ही विचार था कि हमें BJP को आने से रोकना है, और Uddhav Thackeray ने सारी विचारधारा छोड़ी, सब कुछ छोड़ा। और जो नवनीत राणा के साथ बर्ताव हुआ वो इतना ख़राब हुआ, सारी मर्यादाएं जिस प्रकार से तोड़ी गई, जबकि मैंने नवनीत को आज तक मतलब टीवी पे ही देखा है। और इससे साबित होता है कि इस सरकार का कितना स्तर गिर चुका था और ये कितना दुरुपयोग कर रहे थे सत्ता का। और इसलिए ये कोई बाला साहब ठाकरे की shivsena बिल्कुल नहीं थी, ये पूरी तरह से वो shivsena थी जो congress की गुलाम थी और उनके एजेंडा पर चल रही थी। ये congress की बी टीम थी ये shivsena, ये बिल्कुल बाला साहब ठाकरे की shivsena नहीं थी। इसलिए ये जो हुआ है ये तो होना ही था।
किसी राज्य में निर्माण होती है तो मैंने देखा है, ये इतिहास है राजनीतिक, कि विधानसभा भंग की जाती है। महाराष्ट्र की स्थिति कुछ ऐसी बनी हुई है, जिस प्रकार से विधायकों को पकड़कर किडनैप करके बाहर के राज्य में लेकर जाने का जो प्रयास चल रहा है, आपने देखा होगा एक विधायक नितिन देशमुख जो अकोला से नागपुर पहुंचे हैं, उसके लिए उसको क्या क्या करना पड़ा आपने देखा। उसने अपनी पूरी आपबीती सुनाई, कैसे उसके साथ मारपीट हुई, कैसे उसको गलत तरीके से अस्पताल में भर्ती किया, गलत तरीके से उसका ऊपर इलाज किया, गलत तरीके से उसको इंजेक्शन दिया गया। वो तो बोल रहा है कि मुझे मारने की ही साजिश थी। लेकिन।
या मुद्द्यावर हिंदुत्वाच्या शिवसेनेच्या आमदारांनी फारकत घेतले नाही. सत्तेसाठी असो वा राजकारणासाठी असो, हिंदुत्व जे बाळासाहेबांचं आहे, हे कडवट हिंदुत्व ही भूमिका आम्ही सर्वजण पुढे घेऊन जातोय. आम्ही सर्व बाळासाहेबांचे कट्टर शिवसैनिक आहोत. आम्ही shivsena सोडलेली नाही, shivsena सोडणार नाही, पण बाळासाहेबांचे जे विचार आहेत, बाळासाहेबांची जी भूमिका आहे, ती भूमिका घेऊन आम्ही पुढचं राजकारण, समाजकारण करणार आहोत.
तो गुवाहाटी में विधायक हैं शिंदे के साथ, लेकिन कई और विधायकों के वहां पर पहुंचने की भी जानकारी मिल रही है। अभी फिलहाल क्या कुछ अपडेट है ये बताएंगे मेरे सहयोगी शिवेंद्र सिंह परमार हमारे साथ जुड़ गए हैं। शिवेंद्र, क्या कुछ अपडेट है अभी तक का?
देखिए, आज सुबह सभी जो विधायक हैं Eknath Shinde की अगुवाई में सूरत से पहुंचे थे गुवाहाटी विशेष ट्रेन के जरिए, और उसके बाद कोई बहुत ज़्यादा यहाँ पर उठापटक पूनम नहीं हुई है। सुबह जो असम के मुख्यमंत्री हैं हिमंता बिस्वा शर्मा, वो यहाँ आए थे, उन्होंने Eknath Shinde से मुलाकात की थी, विधायकों से भी वो मिले थे। इसके अलावा असम सरकार के दो मंत्री भी इस समय भी होटल के अंदर मौजूद हैं, वो पूरा कोऑर्डिनेशन देख रहे हैं, ये इंश्योर कर रहे हैं कि जो भी विधायक महाराष्ट्र से आए हैं उनको किसी तरह की कोई परेशानी नहीं हो। लेकिन इस तरीके की जो खबरें थी कि सूरत से 4 विधायक और यहाँ पर पहुँच रहे हैं, वो अभी तक यहाँ नहीं पहुँचे हैं। अंदर से बाहर गाड़ियों के आने जाने का सिलसिला जारी जरूर है, लेकिन सुबह एक साथ Eknath Shinde की अगुवाई में जो विधायक आए थे उसके बाद कोई नए विधायक यहाँ पर नहीं पहुँचे हैं।
जी
उसके बाद पूरा जो घटनाक्रम है वो कभी ट्विटर के जरिए, कभी यूट्यूब लाइव के जरिए, कभी मीडिया को दी गई बाइटों के जरिए चल रहा है। अंदर से किसी विधायक ने या Eknath Shinde ने भी बाहर आकर बात नहीं की। अभी थोड़ी देर पहले इस तरीके की खबरें भी आई थी पूनम के Eknath Shinde जो इस पूरी बगावत के बिगुल की अगुवाई कर रहे हैं, वो हो सकता है कि मीडिया से बातचीत करें, लेकिन अभी तक बाहर मीडिया के पास इस तरह की कोई जानकारी नहीं है कि Eknath Shinde कब मीडिया से बातचीत करेंगे। लेकिन ये ज़रूर है कि उत्तरी जो असम का गुवाहाटी है वो इस समय महाराष्ट्र की राजनीति का केंद्र बना हुआ है। सभी की नज़रें इस समय टिकी हुई हैं Eknath Shinde और उनके साथ जो विधायक मौजूद हैं उन पर, क्योंकि जब से Uddhav Thackeray ने यूट्यूब लाइव के जरिए अपनी बात रखी है, उन्होंने बड़ा बयान दिया अभी महाराष्ट्र की जनता को संबोधित करते हुए कि मैं मुख्यमंत्री पद और shivsena प्रमुख की जिम्मेदारी छोड़ने के लिए तैयार हूं। Eknath Shinde और महाराष्ट्र में आकर आमने सामने मेरे से बात करें, मुझे बताएं क्या उनकी परेशानी है, मुझे किसी पद का कोई मोह नहीं है।
जी
तो अब ये माना जा रहा है कि Eknath Shinde के पाले में गेंद है, उनको अब बताना है कि उद्धव के इस बयान के बाद उनकी आगे की क्या तैयारी है, उनकी क्या प्रतिक्रिया है, उनका क्या स्टैंड है और उनका अगला कदम क्या होगा। क्योंकि आज बहुत ज़्यादा पत्ते Eknath Shinde ने नहीं खोले। एक ट्वीट जरूर उन्होंने किया था 3-4 घंटे पहले, जिसमें उन्होंने जो व्हिप जारी किया गया था महाराष्ट्र में shivsena की तरफ से, उसको इलीगल।
लेकिन शिवेंद्र, जिस तरीके से Uddhav Thackeray का बयान सामने आया है उसे जरूर अब हलचल होती हुई नजर आएगी। लेकिन वहीं चंद्रकांत पाटिल BJP के जो नेता हैं वो 4 विधायकों के साथ वहां पर पहुंचेंगे, ये जानकारी मिल रही है shivsena के विधायकों के साथ गुवाहाटी ही। क्या इसे लेकर कोई अपडेट?
देखिए, ये जानकारी आई थी पूनम, लेकिन इस जानकारी की कहीं से भी पुष्टि नहीं हो पा रही कि क्या वास्तव में जो BJP के अध्यक्ष है चंद्रकांत पाटिल वो उन विधायकों को लेकर सूरत से निकले हैं, क्योंकि एएनआई के हवाले से खबर आई थी और एएनआई ने बाद में खुद अपने ट्विटर हैंडल पर इस खबर का खंडन भी किया था कि इस खबर की पुष्टि नहीं होने के कारण इस खबर को हटाया जा रहा है। और ये मैंने लैब में भी कहा था कि अगर चंद्रकांत पाटिल यहाँ पर नहीं पहुँच रहे हैं गुवाहाटी सूरत से विधायक, तो फिर अभी ये माना जाना चाहिए पूनम कि BJP इस पूरे प्रकरण में बहुत साफ सफाई से वेट एंड वॉच की स्थिति में है, क्योंकि पहले ऑलरेडी 2.5 साल पहले 2019 में जब महाराष्ट्र चुनाव के नतीजे आए थे तब BJP एक बार धोखा खा चुकी है, जब अजीत पवार के समर्थन के बाद देवेंद्र फडणवीस ने अल सुबह शपथ ली थी मुख्यमंत्री की और बाद में जब अजीत पवार मुकर गए थे तो उनको इस्तीफा देना पड़ा था।
ठीक है जी
लेकिन Uddhav Thackeray के भाषण की अगर मैं वापस बात करूं पूनम, सही है कि Uddhav Thackeray और shivsena के सामने ये बहुत बड़ा संकट है, क्योंकि shivsena जो पूरे महाराष्ट्र की बड़ी पार्टी बताई जाती रही है और है भी, अभी इस समय रूलिंग पार्टी थी, सरकार में है अभी, उसके मुंबई के अलावा आसपास के सभी विधायक, चाहे वो ठाणे के विधायक हों, चाहे वो पालघर के विधायक हों, चाहे वो विदर्भ के विधायक हों, मुंबई को छोड़कर बाकी सभी विधायक इस समय गुवाहाटी में मौजूद है Eknath Shinde के साथ।
जी
तो shivsena
बिल्कुल शिवेंद्र, आपने सही कहा, लेकिन जिस तरीके से अब सुर निकल कर आ रहे हैं तो सिर्फ मुख्यमंत्री की कुर्सी नहीं Uddhav Thackeray के लिए, shivsena पूरी पार्टी पर, उसके यहां पर जो बैज है उसका पार्टी का, उस पर भी संकट गहरा गया है, क्योंकि बागी तेवर रुख अपना रहे हैं। दीपक केसरकर ने बड़ा बयान कह दिया है कि मैं Eknath Shinde के साथ हूं। अब इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है शिवेंद्र।
अब बिल्कुल देखिए, जो विधायक अभी जिनका बयान, जिनका जिक्र आप कर रही हैं पूनम, वो मुंबई से विधायक हैं। अभी तक यही हम कह रहे थे कि कम से कम मुंबई के विधायक Uddhav Thackeray के साथ मौजूद है, लेकिन अगर मुंबई शहर के विधायक इस तरह का बयान दे रहे हैं तो ये समझा जा सकता है कि shivsena में ये जो टूट है वो सामान्य टूट नहीं है।
जी
अधिकतर जो विधायक हैं वो Uddhav Thackeray से नाराज हैं, Eknath Shinde में अपना विश्वास जता रहे हैं और यही कारण है कि Uddhav Thackeray के सामने सिवाय एक भावनात्मक अपील के, उन्होंने भावनात्मक अपील की, क्योंकि Eknath Shinde जब सूरत आए थे तब उन्होंने ये कहा था कि हिंदुत्व मुख्य एजेंडा है shivsena का, हम बाला साहब के हिंदुत्व वाले shivsena के, और उस एजेंडे से shivsena भटक गई है। तो Uddhav Thackeray ने अभी जब महाराष्ट्र की जनता को संबोधित किया तो उन्होंने कहा कि अभी भी shivsena का जो मुख्य एजेंडा है वो हिंदुत्व है, हम हिंदुत्व से दूर नहीं जा रहे हैं। मैं खुद अयोध्या गया था, आदित्य ठाकरे भी अयोध्या गए थे, हमारी पार्टी के नेता भी अयोध्या जाते रहे हैं। तो कोशिश यही है कि जो विधायक अभी Eknath Shinde के साथ मौजूद हैं उन पर इस भावनात्मक अपील का कुछ असर पड़े कि Uddhav Thackeray अगर कह रहे हैं कि मैं मुख्यमंत्री पद छोड़ने को तैयार हूं, मुझे किसी पद का मोह नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि बात इससे काफ़ी आगे निकल गई है।
बिल्कुल।
इस तरह की अपील का कोई असर होगा नहीं, क्योंकि Uddhav Thackeray कह रहे हैं कि महाराष्ट्र में आकर Eknath Shinde और बाकी विधायक बात करें। ये तो तय है कि जब सभी विधायक पहले सूरत और अब गुवाहाटी आए हैं तो जब तक स्थिति पूरी तरह से स्पष्ट नहीं होगी, पिक्चर क्लियर नहीं हो जाएगी कि मौजूदा सरकार का भविष्य क्या होगा, अगर नई सरकार बनेगी तो उसकी रूपरेखा क्या होगी, तब तक मुझे नहीं लगता कि Eknath Shinde या बाकी विधायक गुवाहाटी छोड़ेंगे। गुवाहाटी से सभी विधायक तभी महाराष्ट्र पहुंचेंगे पूनम, जब पूरी तरीके से जो पिक्चर है महाराष्ट्र की राजनीति की वो क्लियर हो जाएगी, क्योंकि महाराष्ट्र में, मुंबई में भी जो घटनाक्रम है वो पल पल बदल रहे हैं। गुवाहाटी से ज़्यादा हलचल इस समय मुंबई में है। थोड़ी देर पहले sharad pawar, सुप्रिया सुले मिलने पहुंचे हैं Uddhav Thackeray से। देवेंद्र फडणवीस जो कि पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उनसे कई केंद्रीय मंत्रियों ने और BJP के नेताओं ने मुलाकात की है। तो सभी तरफ से ये कह सकते हैं कि अभी प्रयास जारी है, लेकिन इस समय अगर सबसे मुश्किल में कोई है तो वो है महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray, जिनके अधिकतर विधायक, जिस पार्टी में बिना Uddhav Thackeray की मर्जी के पत्ता नहीं हिलता था, वह हालत यह है कि Uddhav Thackeray का फोन नहीं उठा रहे हैं बागी विधायक जो इस समय गुवाहाटी में बैठे हैं।
जी
तो आप समझ सकते हैं कि ये अब तक का सबसे बड़ा संकट क्यों कहा जा रहा है? Shivsena में जो बगावत,
बिल्कुल शिवेंद्र, आपने सही कहा, महाराष्ट्र की सरकार का यह सियासी संकट जो है वो अब उद्धव सरकार के लिए टेंशन बनता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि कोई भी उन्हें रास्ता नजर नहीं आ रहा। सूरत में महाराष्ट्र सरकार थी लेकिन आधी सरकार लगभग, और अब वो धीरे धीरे गुवाहाटी पहुंच रही है। लेकिन अब इसके सूरत हाल क्या होने वाले हैं? क्या देर रात तक कोई हलचल होती हुई नजर आएगी शिवेंद्र?
देखिए, अभी अगर हलचल की बात करें तो सभी की जो नज़रें टिकी हुई हैं वो Eknath Shinde के स्टेटमेंट पर टिकी हुई हैं कि क्या वो मीडिया से आकर बातचीत करके बताएंगे कि उनकी अगली प्लानिंग या उनकी अगली रणनीति क्या होगी, या फिर वो कुछ ट्वीट करेंगे कि अब यहाँ से आगे जो Eknath Shinde हैं वो क्या करने वाले हैं, उनका जो अगला कदम है पूनम वो क्या होगा।
जी
लेकिन अभी तक Eknath Shinde ने Uddhav Thackeray के स्पीच के बाद ना तो कोई ट्वीट किया है, ना पुख्ता इस बात की जानकारी आई है कि वो मीडिया से कब बातचीत करेंगे। लेकिन ये तय है कि अंदर जितने भी विधायक मौजूद हैं उनके साथ लगातार Eknath Shinde की बातचीत चल रही है और सभी विधायकों की सहमति से ही Eknath Shinde, चाहे वो मीडिया से बातचीत करें या ट्वीट करें, उनकी राय शुमारी लेने के बाद ही Eknath Shinde बताएंगे कि उनका अगला कदम क्या होगा। और जब Eknath Shinde बताएंगे तब मुंबई से खबर आएगी कि अब आने वाले दिनों में shivsena या Uddhav Thackeray क्या करने वाले हैं, क्योंकि आज सिर्फ बयानों के अलावा अगर टेक्निकली बात की जाए ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
जी
एक चिट्ठी जरूर जारी हुई थी जो गुवाहाटी से जारी हुई है, लेकिन एक और अजीब स्थिति पैदा ये हो गई है महाराष्ट्र में कि जो वहाँ के गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी, उनको कोरोना हो गया है, वो अस्पताल में भर्ती हैं।
जी
अगर आज वो राजभवन में होते तो हो सकता है कि कुछ नेता उनसे मिलते।
बिल्कुल।
इस तरह की खबरें भी दिन में आई थी पूनम के Eknath Shinde.
लेकिन कुछ भी हो, उद्धव सरकार की जो सेना है वो धीरे धीरे कम होती हुई नजर आ रही है और शिंदे की सेना दम भरती हुई नजर आ रही है। देखना होगा किस तरीके के रिएक्शन अब आने वाले समय में होंगे और किस तरीके का एक्शन फिलहाल लिया जाएगा और तस्वीर किस तरीके से बदलती हुई महाराष्ट्र सरकार की नजर आएगी। अब।